हेलो वेल्कम बैक टो मैं चैनल दोस्तो इस वीडियो में हम आज जानने वाले हैं लाइटिंग पॉल फांडेशन में एल्बो पाइप कैसे लगाया जाता है और उसमें जो प्लेट लगती है जो नट बॉल्ड लगती हो कैसे लगाया जाता है तो आई हम लोग जानेंगे स्ट कितने हाइट पे और कितने एमें में आपको दश लगाना तो आई हम लोग जान लेते हैं पाइप एरिया में दोस्तों यहां पर जो देख रहा है यह जो है वान फिंटी एमें का जो जो कि बाइपास का है और दो पाइलबो है जो की इन आउट के बला नहीं हम लोग तो प्लेट यो है जो इस प्लेट वह आपको बाइपस जो पाइप है जो इसमें केबल हम लेह य сторону 800 एम्म्पेज्म और आपको बता दों यह जो एलबो लगा हुआ है जो केबल इन आउट होगा यह शेजू एमweek में इसा ठीक है एसा ही हम लों सेम लाइब आपको दिखाते हैं आपको foundation कैसे बनाना है और कैसे हम लों इस्टाल करते हैं दोस्तों यह जो फाउडेशन है 700-700 mm का है ठीक है तो इसमें आई हम जानेते कैसे पाइप लगाए है उससे पहले आप लगाने से पहले प्लेट लगाने से पहले आपको पूल का बेस जो है उसको मेजरी कर लेना है पूल का बेस जो होल है पूल का बेस का होल उसको आपको मेजरी कर लेना बहुत जरूरी है कि आप जानले इस वीडियो में step by step आपने देखा जो ड्राइंग में उसी हिसाब से आपको पॉल फाउंडेशन को लगाना है और हाइट बरावर करना है दोस्तों यहां पर देख रहा है और यहां पर प्लेट भी इस्टिल प्लेट भी लग गया है और रड भी चार जो लग गय लेना है जो कि सेंग ड्राइंग की तरह इंड होगा और यहां से आउट होगा और जो चार इस्टिल लगेगा ऐसे रहेगा ठीक है ना थ्राडिंग लगा रहेगा उसी पर आपको एस्टिल लगाना है और यह जो है यूटाइप का बना हुगा है इसको नीचे अच्छे से जो कि यहां पे आप देख रहे है एक अच्छे से बान लेना अच्छे से क्योंकि कंकरिट जो भगा ना तो सिसमें अंदर आ जाएगा थीक है ऐसे अच्छे से इसको बांद लेना है और अच्छे से लेबल करके इसको और सीधी करके लगाने है ठीक है और आपको लेबल जरूर चेक करना है यह चारो तरफ से हाइट भी बराबर चेक कर लेना है ठीक है ओके दोस्त यहां पर देखे रहें ड्राइंग में जैसे दिया था दोस्तों आप जब भी चेक कराना पड़ेगा द्राइंग के हिसाब से यहां पे देख रहे हैं आपको बना हुआ है ठीक दोस्त आगे हम आपको बताते हैं यहां पे हमने यह टेप लगा लिया है कि कंक्रीट जब होगा तो यह सेफ रहेगा थ्राडी और नाप लेते यहां प में पे हमारा नट बोल्ट है ठीक है यह रड जो है थ्राडिंग रड सेंटर टू सेंटर तीन सो एमेम है ठीक दोस्त और नीचे काटून लगा हुआ है आप जो देख रहे हैं बेस प्लेट पे कि कंक्रीट अगर गिरेगा तो यह यह क्लीन हो जाएगा असानी से ओके दोस् में जोड़ें और यहा के दोस्तिधा डेकर है यहां पे हो गया है एक डिरीडिया इस से पहले आप चिस से अपना नयूरत बोलोकार चेक कर लेना भू ज़रुरी होता है आप चेक कर लेना जरूर तो है उसके बाद से आपको बता सो यहां पर जो देहिए आप एक पाइप लगा हुए ठीक है ना इसमें यह प्राइप लगाए तोछफ रीचनों लिश्जा की मिदिगे apologies इसे लिए एंड traveling तो यह आपको प्लाइट ल्गाने से पहले आपको पूरे पाइप चेक कर लेना है कि सेटरी में और आपको पूरे मास्किन टेप मार लेना है उसके बाद से जब खुलेगा तो यह से आपको दिखेगा फॉर्णेशन ठीक है इसी पर लाइट लगाए ठीक है दोस्तों यह वीडियो अगर अच्छी लगी होगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक से जरूर कर ले बेल भी फटएप लग दिये हैं कि इस तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर आप जरूर वीजिट करें अगर हमारे वीडियो अच्छी लेगे तो कमेंट जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए वाइब है दोस्तो हमारे अगले वीडियो आने वाला है केबल लेंग कैसे करें और पोल टर्मिनेशन कैसे किया जाता है और पाइनल टर्मिनेशन कैसे किया जाता है तो ये वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को आप सब्स्राइब कर लिए नेक्स अपलोड करेंगे मैं वीडियो ठीक है दोस्त तो आप वो वीडियो जाकर जरूर देखें झाल